क्या Nitish Kumar बनेंगे इंडिया फ्रंट गठबंधन के सरदार? आपको पता होगा, जैसे कि मैंने रिपोर्ट भी किया था कुछ दिन पहले, यानी कि जो आखिरी मीटिंग हुई थी इंडिया फ्रंट अलायंस का नई दिल्ली में, वहाँ पे Nitish Kumar काफ़ी नाराज़ थे। वो इसलिए नाराज़ थे क्योंकि उनको शायद ये लगने लगा कि उनकी कोई तवज्जो नहीं मिल रही है उनको, जहाँ तक गठबंधन की बात चले। लेकिन बात ये हुई कि जब वो बात कर रहे थे और अपना भाषण हिंदी में दे रहे थे, उस समय टी आर बालू जो डीएमके के नेता हैं, उन्होंने कहा कि प्लीज़ इसका ट्रांसलेशन अंग्रेजी में भी कर दीजिए, हमको हिंदी समझ में नहीं आती। उस समय Nitish Kumar ने कहा कि हम हिंदुस्तानी हैं, हम हिंदुस्तान में हैं और हिंदी हमारी मातृभाषा है। उसके बाद दो तीन दिन बाद rahul gandhi ने Nitish Kumar से बातचीत की और बातचीत का मकसद यही था कि उनको शांत करना। Nitish Kumar काफी दिनों से नाराज भी माने जा रहे हैं, congress पार्टी से भी और गठबंधन से भी। उनको लगता है कि ये गठबंधन का खाका उन्होंने ही तैयार किया था, लेकिन आज ममता बनर्जी या अरविंद केजरीवाल या उससे ज्यादा congress पार्टी उसकी पहल कर रही है, लीडरशिप ले रही है और उनका रोल क्या होगा, क्योंकि ये बात भी चल गई कि जेडीयू के अंदर जहां पे मंथन हो रहा है और जिसके चलते उसके बाद वो अध्यक्ष बने ललन सिंह की जगह, तो Nitish Kumar का आर्म फ्लेक्सिंग या मसल फ्लेक्सिंग चल रहा है। लोकसभा चुनाव के दौरान जेडीयू का प्रदर्शन बहुत अहम होगा। अगर आप बिहार की राजनीति की बात करें, वहां पे जेएनयू का, जेडीयू का कद माना जा रहा है कि आरजेडी से कम होता जा रहा है और तेजस्वी यादव को लेकर लालू प्रसाद यादव काफी एम्बिशियस है। ये खुला बा, खुली बात है कि वो चाहते हैं जाहिर तौर पर कि उनका बेटा यहाँ का मुख्यमंत्री बने, लेकिन वो मुख्यमंत्री तभी बन पाएंगे अगर उस जगह पे वैकेंसी हो और Nitish Kumar हट जाते हैं। एक समय में लालू प्रसाद यादव और Nitish Kumar की अच्छी खासी दोस्ती थी, वो दोस्ती खत्म हो गई जब Nitish Kumar bjp के साथ गए और फिर घर वापसी की बात हुई जब Nitish Kumar आरजेडी के साथ होकर यहाँ पे एक गठबंधन में रहे। अब congress पार्टी को पता है और बाकी जो घटक दल हैं इंडिया फ्रंट के, उनको ये पता है कि Nitish Kumar काफी अहमियत रखते हैं। एक तो वो हिंदी हार्टलैंड बेल्ट से हैं, बिहार से हैं, वो जिस समुदाय से आते हैं वो शायद इन सब मुद्दों पर नरेंद्र मोदी को 2024 में कम से कम टक्कर दे सकते हैं या वो स्थिति में रह सकते हैं। प्रधानमंत्री की सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो वो जिस ओबीसी समुदाय से आते हैं, दूसरी बात यह है कि हिंदी बेल्ट में बहुत ही पॉपुलर है और उनकी छवि ऐसी है जिसके चलते bjp के लिए वोट पाना कहीं मुश्किल नहीं माना जाता। congress की बात अगर कहें तो congress की छवि अब ऐसी बनती जाती है, जा रही है कि वो दक्षिण भारत की एक पार्टी में सीमित रह, रह गई है। सिर्फ कर्नाटक और तेलंगाना में वो सत्ता में है और हिमाचल प्रदेश है, लेकिन और कोई बड़े राज्य में उनकी कोई सरकार नहीं है।
दूसरी बात यह है कि congress में ऐसा कोई नेता नहीं है जिसको माना जा सकता है कि वो हिंदी हार्ट बेल्ट में पॉपुलर हो। यही दिक्कत ममता बनर्जी के साथ है और बहुत हद तक अरविंद केजरीवाल के साथ है। Nitish Kumar ही ऐसे एक नेता हैं जिनको माना जाता है कि वो हिंदी हार्ट बेल्ट politics में वो टक्कर दे सकते हैं भाजपा को और नरेंद्र मोदी को। दूसरी बात यह है कि जेडीयू के कुछ ही लोग ये बात फैलाते हैं कि ये हो सकता है कि एक बार वो फिर से पलट जाए, यानी कि पलटू चाचा जो नाम Nitish Kumar को दिया जा रहा है उसके तहत क्या वो फिर से वापस जाएंगे bjp के साथ। bjp ने तो साफ कर दिया कि हम किसी भी हद पे Nitish Kumar को फिर से वापस नहीं लेंगे, लेकिन ये हाँ ना और एक इंस्टेबिलिटी और Nitish Kumar की जो अहमियत है उसके चलते ये बहुत ही पॉसिबल है कि उनको सरदार यानी कि कन्वीनर बनाया जाए इंडिया फ्रंट अलायंस का। इसके चलते वो बहुत कुछ आ, आ, तीर निशाने पे होगा, यानी कि जैसे कि मैंने अभी कहा है हिंदी हार्टलैंड बेल्ट politics में Nitish Kumar शायद एक टक्कर दे पाएंगे नरेंद्र मोदी, कम से कम इंडिया फ्रंट अलायंस का ये मानना है, जिस समुदाय से वो आते हैं और वो नरेंद्र मोदी ब्रांड और politics को बखूबी से जानते हैं। अब देखते हैं कि इंडिया फ्रंट अलायंस क्या आपसी रंजिश और मतभेद को भूलकर Nitish Kumar को लाकर वो ट्रम्प कार्ड खेल पाएगी जो अगले मीटिंग में ही तय होगा।